समाजवादी के गुंडों ने दिन में ही लड़कियों को उठा लिया था। तमाम मांस की दुकान थी, आज कोई खोल के दिखाए तो अधिकारियों को हमने बता दिया है कि जिसको काम करना वो Loni में रहेगा, नहीं काम करना तो Loni से बाहर जाओ। यहाँ जरूरत क्या है? कहीं कोई ऐसा कोई अधिकारी है कि वो रिश्वत लेकर के गलत काम करता है तो उसको हमने केवल हिदायत दी है। हमने कहीं ये नहीं कहा कि हम आग लगा देंगे। चालीस साल के लगभग का तमाम मांस की दुकान थी, आज कोई खोल के दिखाए के अंदर किया है।
News Watch इंडिया में आपका स्वागत है। आज के इस खास कार्यक्रम में हमारे साथ हैं Loni गाजियाबाद के विधायक nand kishore gurjar जी। यूं तो nand kishore gurjar जी का विवादों से पुराना नाता रहा है, लेकिन इस बार मौका कुछ खास है। हालांकि सबसे पहले मैं स्वागत करूंगा आपका nand kishore gurjar ji हमारे इस खास कार्यक्रम में, और आज हमारी शुरुआत भी है और बहुत शुभ मौका भी है।
जी thank you.
लेकिन आप अक्सर जो आप अक्सर कुछ विवादों से उलझे रहते हैं, अक्सर जो चर्चाएं होती है आपकी वो कुछ विवादों के साथ जुड़ी होती है। लेकिन इन विवादों पे चर्चा करने से पहले शुरुआत करेंगे एक ऐसे संदेश से जो आम लोग भी जानना चाहते हैं। इस बार चुन के आई है, बहुमत में आई है BJP सरकार, तो आम लोग भी ये जानना चाहते हैं कि इस बार का मुख्यमंत्री योगी जी का क्या संदेश है, एक विधायक को उन्होंने क्या निर्देश दिया है और आम जनता के लिए क्या संदेश है।
जितनी भी देश के यशस्वी प्रधानमंत्री और दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता माननीय नरेंद्र मोदी जी की जो जन कल्याणकारी जितनी योजनाएं हैं गरीब कल्याण के लिए और जो प्रदेश सरकार द्वारा माननीय योगी जी के नेतृत्व में चलाई जा रही हैं, उनको ग्राउंड पे इम्प्लीमेंट कराना, लोगों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा रहना और वो पहले की तरह नहीं, एक एक व्यक्ति को लगे कि हम विधायक नहीं हैं, उनके जो उन्होंने हमें जिम्मेवारी दी है जनसेवक के रूप में, एक जनसेवक के रूप में कार्य कर रहे हैं, तो वो सही तरीके से लोकतंत्र का जो अर्थ है वो फलीभूत हो, उसी के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी का निर्देश माननीय मंत्रियों और माननीय विधायकों के लिए हुआ है।
जी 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 जी, मतलब ये माना जाए कि इस बार फिर जो डबल इंजन की सरकार है वो उत्तर प्रदेश में विकास की परिचायक होगी। उत्तर प्रदेश में डबल स्पीड से विकास अपनी पटरी पे तेजी से दौड़ेगा।
उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने से पहले लोग अगर कंपैरिजन करेंगे तो मैं अपनी अगर विधानसभा की बात करूं तो एक सरकारी राजकीय इंटरमीडिएट स्कूल तक नहीं था।
डिग्री कॉलेज सोलह लाख की आबादी में और तमाम दूसरे एजुकेशन की बात छोड़ दीजिए, बिजली आती नहीं थी, सड़कें थी नहीं, क्राइम कैपिटल था। समाजवादी के गुंडों ने दिन में ही लड़कियों को उठा लिया था, रोज गाय कटती थी, छः छः हत्याएं होती थी।
जी। जी।
सरकार बनने के बाद लगभग इकसठ सौ करोड़ का काम मेरी विधानसभा में अकेले हुआ है।
जी।
बिजली के क्षेत्र में अभूतपूर्व सुधार हुआ, दस बिजली घर बने, आज बाईस से चौबीस घंटे बिजली आती है। कॉलेज बना गर्ल्स के लिए, दो दो इंटरमीडिएट बने, आईटीआई कंप्लीट हुई, तमाम सड़कें, चिकित्सा के क्षेत्र में कुछ नहीं था, हॉस्पिटल बना, कंप्लीट हो गया। मतलब बिजली, सड़क, पानी, शिक्षा, चिकित्सा, कानून व्यवस्था और जल निकासी जो समस्या थी, इसी तरह से पूरे प्रदेश के अंदर पूरी तरह से कोरोना के बावजूद जितना विकास हुआ है, इतना मैं पूरे जिम्मेवारी के साथ कह सकता हूं कि जो विपक्ष की जो आ, सरकार रही है, चालीस साल के लगभग का काम केवल हमने कोरोना के बावजूद पाँच साल के अंदर किया है।
जी।
आने वाले जो पाँच साल हैं उसमें ऐतिहासिक विकास होगा, ये मुझे उम्मीद है। और उत्तर प्रदेश में जनता ने जिस भरोसे के साथ तमाम जितने भी विपक्ष के दुष्प्रचार थे, तमाम जिस तरह की कोरोना को लेकर के अफवाहें हुई, जनता ने माना कि माननीय योगी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने, विधायकों ने, सांसदों ने, पूरी पार्टी ने मिलकर के सरकार ने लोगों को बचाने का काम किया और उत्तर प्रदेश कोरोना के बचाव के मामले में नंबर वन आया और हमारी तारीफ डब्ल्यू एच ओ ने भी की। तो इसलिए तमाम चीज़ें हैं और अब तो एक शानदार टाइम है, जिस तरह से भव्य दिव्य काशी और भगवान श्री राम का मंदिर बन रहा है और तमाम हाईवेज बने, तो अब उत्तर प्रदेश एक पटरी पे जो रेलगाड़ियाँ चढ़ चुकी है विकास की, और बहुत शानदार समय है उत्तर प्रदेश, जहां भगवान श्री राम और भगवान श्री कृष्ण जी, भगवान परशुराम जी, भगवान काशी विश्वनाथ जी ने भी आकर के जन्म लेने के लिए अपने आप लालित हुए। वो उत्तर प्रदेश जहां आतंक का गढ़ था, लोग आते नहीं थे, वहां लोग आएंगे और उत्तर प्रदेश एक शानदार प्रदेश, उत्तर प्रदेश बनेगा।
जी, अ, अक्सर ये देखा जाता है कि जब आपकी चर्चा होती है, आपका नाम आता है, तो आपके साथ कोई ना कोई विवाद वो जुड़ा होता है। कभी विवाद होती है मदिरा को लेकर के, कभी विवाद होती है मांस को लेकर के। आपके क्षेत्र में आपने पिछले दिनों बयान दिया था कि अगर कोई भी मांस की दुकान खुलेगी तो उसमें हम आग लगा देंगे। आखिर ऐसा क्यों, इस तरह के स्टेटमेंट्स क्यों जरूरी हो जाते हैं?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, हम विवाद की बात कभी नहीं करते, ये पत्रकारों की अपनी सोच है। हम जो सही बात है, सही बात को कहने का हम पूरी ईमानदारी से काम करते हैं। ऐसा नहीं है। अगर जिस टाइम धान का क्रय केंद्र का मामला था तो हमने जो ये घटतौली करते थे, कोई उनको देखता नहीं था, जा करके उनको भी हमने ताला लगा के ठीक किया, उसके बाद किसानों को फ़ायदा मिला। बिजली के मामले हों चाहे सड़कों के मामले हों, हमने अपनी आवाज़ को जो एक जिम्मेवार जनप्रतिनिधि है उसको उठाया है। लेकिन जहाँ तक मांस की बात है, गाय कटने की बात है, हड्डी मिल की बात है, ये जो loni के अंदर ये जो धब्बा था उसको साफ करने का हमने काम किया। और एयरक्राफ्ट ऑर्डिनेंस loni में लगता है, अगर वहाँ राष्ट्र की सुरक्षा को ऑर्डिनेंस के अकॉर्डिंग अगर वहाँ कोई भी इलीगल गतिविधि होती है तो वो राष्ट्र को खतरा है, क्योंकि मिग नाइन्टी ट्वेंटी सेवन उन्नीस सौ सत्तानवे में गिर चुका है पक्षियों से टकरा के, तो क्या देश की सुरक्षा से बड़ी कोई बात है?
जी जी
तो अगर कहीं कोई ऐसा कोई अधिकारी है कि वो रिश्वत लेकर के गलत काम करता है तो उसको हमने केवल हिदायत दी है। हमने कहीं ये नहीं कहा कि हम आग लगा देंगे। हमने एक जुम्मेवार जनप्रतिनिधि होने के कारण, अब तो हम विधायक हैं, अगर हम एक साधारण नागरिक भी जब थे और लोगों के लिए संघर्ष करते थे तो अभी हमने समाजवादी पार्टी की सरकार में भी कोई गलत गतिविधि नहीं होने दी।
जी जी हाँ, आ, आपका कहना जायज़ है और आपने जो बात कही, जो तर्क दिया वो बिल्कुल जायज़ है। सुरक्षा के साथ खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। लेकिन आपको नहीं लगता कि ये काम प्रशासन का है, आप शासन का हिस्सा हैं और आपके इस बयान को राजनीतिक एक रंग दिया जा सकता है, तो इस तरह के बयान अगर सार्वजनिक तौर पे आते हैं तो कहीं ना कहीं आपकी छवि को कुछ धक्का पहुंच सकता है।
नहीं, देखिए, ये छवि को धक्का पहुंचे क्या होगा इससे मतलब नहीं है। जनता ने हमें चुना है और जो जनभावना है और जो राष्ट्र, हम देश के लिए और जनता के लिए काम करते हैं, तो जो, जो राष्ट्रहित में होगा, जो जनहित में होगा, उसके लिए हमें कहीं भी जाना होगा तो हम करेंगे उसको। और जिस तरह का Loni के अंदर हालात थे आप समझ नहीं सकते उस बात को। हड्डी मिल चलती थी, बदबू फैलती थी, तमाम मांस की दुकान थी।
जी जी
आज कोई खोल के दिखाए, आज खोल के दिखाए ना, तो अधिकारियों को हमने बता दिया है कि जिसको काम करना वो Loni में रहेगा, नहीं काम करना है तो Loni से बाहर जाओ।
जी जी जी
यहाँ जरूरत क्या है भाई?
जी
यहाँ शासन की नीतियों को पालन कराना है।
जी
अगर आप यहाँ पालन नहीं करा सकते, आप रिश्वत लेंगे, भ्रष्टाचार करेंगे और सरकार को बदनाम करेंगे, तो उस, उनके लिए कहीं और जगह हो सकती है, Loni में नहीं है।
जी जी आ, ये तो बिल्कुल सही है, डबल इंजन की सरकार चल रही है, आपके तेवर भी अधिकारियों को दिख रहे हैं और आपने जैसा कहा कि आप किसी भी तरीके से भ्रष्टाचार को बर्दाश्त नहीं करेंगे, किसी तरह के शासन व्यवस्था में अगर किसी तरह की दिक्कत आती तो उसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। पिछले दिनों आपका एक बयान और बहुत चर्चा में ये आया था, जब किसान आंदोलन कर रहे थे तो आपने कहा था कि ये बिल्कुल आतंक आतंकी कार्रवाई है और आतंकवाद से उसकी तुलना की थी। तो क्या आपको वाकई ऐसा लगता है कि जो किसान धरना पे बैठे थे तो कुछ गलत कर रहे थे?
देखिए, पहले तो जिस तरह देश की जनता पूरी तरह समझती है कि किसान कौन है, आतंकी कौन है और राष्ट्र में उपद्रवी कौन है, ये फ़र्क मीडिया को भी करना पड़ेगा। मीडिया के लोग पता नहीं क्यों बिना समझे और कुछ भी चलाने लगते हैं।
जी
जो व्यक्ति तिरंगे का अपमान कर दे, लाल किले पे जाकर के तिरंगे की जगह खालिस्तान का झंडा फहरा देगा, हमारी बहन बेटियां जो पुलिस में थी उन्हें उठा करके फेंक दिया गया, उनसे बदतमीजी हुई, पुलिस वालों को पीटा गया जो राष्ट्र की सुरक्षा में लगे हुए हैं।
जी जी
लाल किले पे आकर के अगर चढ़ करके वहाँ कोई कब्जा कर लेगा, लाल किले पे कब्जे का मतलब है देश पे कब्जा, तिरंगे का अपमान का मतलब है कि पूरे हिंदुस्तान का अपमान, जो साहस कोई विदेशी नहीं कर सकता, तो कोई आ, क्या किसान इस तरह का काम कर सकता है? किसान राष्ट्र के लिए जान देता है। किसान के बेटे बॉर्डर पे 99% किसान के बेटे हैं। देश की सुरक्षा किसान करता है, इंटरनल सिक्योरिटी किसान के बच्चे हैं सारे। उसके बाद ये केवल जो खालिस्तान के आतंकवादी से आतंकवादी थे उनसे बड़ी फंडिंग हुई और उनसे मिलकर के तिरंगे का पहले आज़ाद हिंदुस्तान में पहली बार इस तरह से हुआ है।
जिस घटना को किसान जो थे उन्होंने एक आवरण बनाया कालनेमी राक्षस की तरह, किसानों का आवरण बना करके और वहाँ खालिस्तानियों ने हमला किया। अगर ये खालिस्तानी सीधे आते, किसानों का अगर ये पर्दा उड़ करके नहीं आते किसान के रूप में, तो ये बचते नहीं वहाँ, क्योंकि सरकार माने मोदी जी की है, माने गृह मंत्री जी राष्ट्र की सुरक्षा के लिए।
जी।
आपको पता है पाकिस्तान में घुस करके जब सर्जिकल स्ट्राइक हो सकती है तो लाल किले का अपमान नहीं होने देते, लेकिन जिस तरह का किया तो क्या उनके लिए कोई मेरे पास शब्द ये बनेंगे कि वो बहुत महान लोग हैं, बहुत महान कार्य किया।
जी।
पूरे प्रदेश की जो जनता यहाँ से गुजरती है यूपी गेट से, उनकी ज़िंदगी को बंधक बना लिया। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो हाईवेज है उसको रोकना राष्ट्रद्रोह है।
जी।
लाल किले पे जिस तरह का कृत्य किया उसमें राष्ट्रद्रोह लगा हुआ था, और उसके बाद भी ऐसे लोगों को अगर नेता कहा जाएगा तो सही को सही कहना चाहिए।
जी।
हमने सही बात को कहा और आज उस पर कार्रवाई है, आज हट गए लोग। अब देखा नहीं इन लोगों ने क्या वहाँ ड्रामा किया था, खालिस्तानियों ने टी शर्ट पहन करके और गाड़ी के सामने आए और वहाँ किसान जो इस तरह की जो हरकतें हुई तमाम, ये था कि अगर हम लाल किले पे कामयाब नहीं हुए तो वहाँ दंगा भड़क जाए, लेकिन वहाँ की जनता ने बता दिया अपने मत दे करके, सारी सीट भारतीय जनता पार्टी जीती है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी जी। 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 जी बिल्कुल। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। मैं मैं भी इसी पे आना चाह रहा था कि अगर आपके बयान में किसी तरह की अगर गुंजाइश बनती, विवाद विवादित होता बयान, या फिर जनता को वो चीजें सही नहीं लगती जो आप कह रहे हैं, आप जनता के प्रतिनिधि रहे हैं और अब अब फिर से दोबारा चुन के आए हैं, तो ये जाहिर सी बात है अगर आपके इन तमाम बयानों के बाद भी जनता आपको चुन करके विधानसभा में अपने नुमाइंदे के तौर पर, अपने प्रतिनिधि के तौर पर भेज रही है, तो जाहिर सी बात है कि आपकी बात में कहीं ना कहीं तर्क था, कहीं ना कहीं सच्चाई थी, इसलिए आप दोबारा जनप्रतिनिधि चुन के आए हैं। लेकिन अब एक बार फिर से आपके कंधे पे बड़ी जिम्मेदारी है, पांच साल का फिर कार्यकाल आपको मिला है, जनता की सेवा करने का आदेश मिला है आपको, तो इस बार फिर एक बात जो सामने आई, आप डबल इंजन की सरकार है, आप मोदी सरकार केंद्र में है, योगी सरकार हमारे उत्तर प्रदेश में है, इस दौरान एक बात निकल के आई कि भाई जो भी पूजा स्थल हैं, जो सात जो बड़े शक्ति स्थल हैं, तो वहां पे मदिरा का सेवन नहीं करने देंगे, मदिरा का सेवन नहीं होना चाहिए, इसके लिए हम किसी हद तक जा सकते हैं, इस तरह की कुछ बयान आपके माध्यम से सामने आया, तो इसमें आप कहाँ तक इत्तेफाक रखते हैं?
देखिए, ये कोई मैंने एक नई बात नहीं कही है, ये ऑलरेडी नियम है। जैसे हमारे यहाँ डार्क जोन है हरिद्वार में, उसके बाद भी वहाँ लोग हरकत करते हैं।
हम्म,
काशी जी हैं, अयोध्या जी हैं, वृंदावन है, तो ये जो हमारे स्थान है इस तरह के, नैमिषारण्य है, चित्रकूट जी हैं, तो ये इनको तो छोड़ा जा सकता है ना। हम कोई मदरा के खिलाफ थोड़ी कह रहे हैं, लेकिन जहाँ धार्मिक स्थल है, पूरी देश के नहीं दुनिया के लोग जिस भाव से आते हैं, वहाँ कोई मांस की दुकान देखेगा, शराबियों को पड़े हुए देखेगा, वहाँ से बहन बेटियाँ गुजरती हैं, फॉरनर्स गुजरते हैं, नशे में कौन मिसबिहेव करेगा, तो ये होना चाहिए, ये हमारी मांग है, हमने कोई इस तरह का नहीं कहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी।
और हमें उम्मीद है कि उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय योगी जी इस बात को सुनेंगे और इस बात को हम कानून तरीके से संवैधानिक दायरे में विधानसभा में उठाएंगे और मुझे उम्मीद है हर हाल में इसको बंद कराएंगे और बंद होना भी चाहिए।
जी, तो आ, आपकी ये मांग राज्य स्तर तक रहेगी, प्रदेश स्तर तक रहेगी, या इसकी मांग आप राष्ट्रीय स्तर तक भी करने की तैयारी कर रहे हैं?
देखिए, मैं उत्तर प्रदेश का विधायक हूँ और मैं मुझे ये कहते हुए गर्व की बात अनुभूति होती है कि देश का सबसे बड़ा प्रदेश है और सबसे बड़ी विधानसभा है, उसका मैं सदस्य हूँ।
अच्छा।
तो मैं उत्तर प्रदेश का हूँ तो मैं उत्तर प्रदेश की ही बात करूँगा, मैं अपने दायरे से बाहर की बात नहीं करूँगा। देखिए, ये सौभाग्य है हमारा, आज़ादी के बाद नहीं बहुत राजा हुए। अगर हम एंशिएंट हिस्ट्री की बात करें और मध्यकाल की बात करें और आधुनिक हिस्ट्री की बात करते हैं और आज की बात करते हैं, वर्तमान परिप्रेक्ष्य में हम किसी उसकी लाग लपेट की बात नहीं कर रहे, लेकिन माननीय मोदी जी ये भारत का सौभाग्य है कि ऐसे करिश्माई नेतृत्व जिन पर महादेव और महामाई की सीधी कृपा है, उसको खुद भी जीते हैं और उसको करते भी हैं। चाहे नवरात्रों का मामला हो, महादेव के परम भक्त हैं और उनके आने के बाद भारत की जो छवि दुनिया में बनी है, यूक्रेन युद्ध में दुनिया ने देखा, पाकिस्तान जैसा देश भी माननीय मोदी जी और तिरंगे का सहारा लेकर अपनी जान बचाता है, तो ये हमारे लिए गौरव की बात थी। तो ये सारी चीज़ें हैं और ये कोई जैसे कॉरिडोर की आप बात कर रहे हैं तो ये माननीय मोदी जी कर सकते हैं, जो मन से वास्तव में भगवान को मानते हैं। भव जो राम श्री राम का मंदिर बन रहा है, किसी ने सोचा था क्या? सैकड़ों युद्ध हुए, लाखों लोग मारे गए, उसके बाद ऐसा स्वर्णिम काल हम लोग देख पा रहे हैं कि भगवान श्री राम का भव्य और दिव्य मंदिर बन रहा है, दिव्य काशी और अब मथुरा की जो बारी है। इसके बाद पूरे देश के अंदर जिस तरह का माहौल बना है, जो शक्तियाँ जागृत हुई हैं, और ये नहीं है देश के अन्य धर्मों के लोग भी इस बात को अप्रिशिएट कर रहे हैं कि अगर मक्का में जाकर के कोई दूसरे धर्म का व्यक्ति वहाँ छेड़छाड़ करता है धार्मिक स्थल से, कोई बर्दाश्त करेगा क्या? तो जो भारत के अंदर मुसलमान भी है, जो इस देश को विश्वगुरु बनना देखना चाहता है, तरक्की चाहता है, वो भी चाहता है कि हिंदू धर्म के, सनातन धर्म के साथ जो अत्याचार हुआ है वो गलत हुआ है, विदेशियों ने किया है। हिंदुस्तान में 99% मुसलमान वो सभी आज से लगभग 700-800 साल पहले, 400 साल पहले सभी हिंदू थे। तो भगवान श्री राम सबके पूर्वज थे, वो भगवान शंकर जी की पूजा करते थे और इस बात को मुसलमान में जाता हूँ ज़्यादातर मानते हैं, उन्हें ऐतराज नहीं है। लेकिन जो कुछ लोग तालिबानी सोच से या कहीं बाहर से फंडिंग के <clears throat> फंडिंग करके और ये बयानबाजी और देश के अंदर तोड़फोड़ कराना और ड्रामा कराना चाहते हैं, केवल ये उनको तकलीफ है। पूरे देश के अंदर जिस तरह अब आप बताइए, ये कहा था धारा 370 पे जो माननीय गृह मंत्री जी ने जो इतना शानदार काम किया कि हम लोग सोच नहीं सकते थे। मैं खुद जेल गया तिरंगा यात्रा में कश्मीर में, माननीय अनुराग ठाकुर जी के साथ नेतृत्व में रैली निकली थी, तो वहाँ तिरंगा फहराने के लिए हम गए थे। आज उनके नेतृत्व में जिस तरह से धारा 370 हटी तो बोले जी कत्लेआम हो जाएगा, एक पत्थर तक नहीं फेंका। तो पूरा देश चाहता है कि भारत शानदार हो, जो गंदगी और जो देश के अंदर राजनीति करके डेवलपमेंट किया नहीं, केवल धर्म के नाम पर झगड़े कराए, तो देश के हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सभी चाहते हैं कि धर्म के नाम पर झगड़े समाप्त हो, देश में डेवलपमेंट हो और अपने अपने धर्म के अनुसार सभी पूजा पाठ करें।
बहुत बहुत धन्यवाद nand kishore gurjar जी, आपने तमाम सवाल के बड़े बेबाक जवाब दिए और जैसे कि आपसे अपेक्षा की जाती थी, और इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपने समय निकाला और हमारे तमाम सवालों के जवाब दिए, इसके बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ loni गाजियाबाद के BJP विधायक nand kishore gurjar जी। इन्होंने तमाम सवालों के बहुत बेबाकी से जवाब दिए जैसे कि हमारी अपेक्षा थी। इन्होंने उन सवालों के भी जवाब दिए जिससे आमतौर पे एक विधायक, एक जनप्रतिनिधि बचता है, लेकिन यहां पे सभी कुछ बहुत ही बेबाकी से, बहुत ही खुले तौर पे और बहुत ही साफ-साफ तरीके से इन्होंने बताया कि इनकी सोच क्या है और आगे ये क्या करना चाहते हैं। न्यूज़ वॉच इंडिया में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।